ते अचन्दर साहब आपका खत आया है मेरा खत मुझे खत पेजने वाला कोई नहीं है नहीं साहब आपका ही है लखनपूर से किसी कृष्ण प्रसाद में भेजा है कि मैं हुए तेरा कृष्ण प्रसाद मुझे अभी अभी पता चला कि तुफोज में हैं मैं आज के लखनपूर में नहीं हूँ शहर में हूँ उस दर्दनाब बार्दाप के बाद मैं लखन को नहीं गया चंजो तेख बगर अपने आविन के बगर मैं के लखना करना प्रसाद करनाब कर दो बाई! कि कि अगर किसी ने चंद्रू पर हाथ उटाया तो जान निकालूगा चल्ट कि चंद्रू सच पोड़ रहा हूं मैं यह तो नहीं जानता कि तेरे दिल में अभी आर्विन और उसके परिवार वारों के लिए कोई घिला है या है एक रिप्ता जरूर जानता हूं कि उनके दिल में तेरे लिए कोई गिलाशिक्पा नहीं है इसलिए कहा रहा हूं एक बाद कु लखन कु राचा हम दोनों मिलकर आदों के बच्चे से मिलेंगी अगर यंधी बच्चे से लोग से रहा हं अप्रकाण में अप्रक तार्विन धोस कि बच्चे से लोको ये कि उनके से से होगना दोकि घर जाज़िक्पा रहा हूं चेंद्रू ऐसे देखने से पटाके नहीं देंगे जरा रोने की शकल बना ना खेलो बेटी खेलो अर्विन बेटी वो बच्चे देख रहे हैं उन्हें भी पटाके देदो नहीं दोंगा देदो नहीं तुम लोग अंदर आजाओ यस माम मुझे वो खिलोना चाहिए मुझे ये खिलोना चाहिए नहीं बेटा ये उनका खिलोना है मैं तुम्हें दूसरा ले दूँगी तुम अच्छी लड़की हो ना अच्छे बच्चे ऐसी होते हैं तुम्हारे तरह नहीं सुनू तुम्हारा नाम क्या है बेटा बताओ न तुम्हारा नाम क्या है छोटु तुमसे नाम पूछा तो तुम्हारा भाई बता रहा है तुम क्यों नहीं बताते यह बोल नहीं सकता गुंगा है अबरताई को corrida को या गडरि बटी को बचाओ बचाओ मेरी बेनी को बचाओ कि डॉक्टर साब डॉक्टर साब यह पानी में गिर गए इसको बचा लिचे नर्च हरे आप अधुश्य कुछ नहीं होगा आप बाहर वैट कि कि प्लेज जरा है टी साबत्री देखें आप मिने वहां लेज़ेगे फिकर करने की कोई जरूरी मुझे आपना काम करने तुझी कुछ नहीं होगा अधिक डरोमा अधिक साबत्री एग्ट है कोगे तुप है और अमुट है और प्लत्री आप equipment प्रच्छ भूए भूँ जाध। कर दो कर दो बया यह तो बताव शाद किसका है मेरे छोटे भाई का अभी तक तु छोटो को भूल नहीं पा रहा है ना चाहे कितने भी बरस पीच जाएं मैं छोटो को भूल नहीं सकता यह लो तुन से मिलने तुम्हाँ दो स्केशन प्रसाद आया है क्रपा आया है क्रपा आंदर नहीं आ सकते थे कोई बात नहीं है चोटो का हो गया हो गया चैर में कैसा चल रहा है कि रोकवल्ला जूही चावला नहीं कि रोकवल्ला वो क्या होता है कम ओन यह नहीं जानती और कॉलेज में अड्मिशन मिल गया पहले यह सीख लो बाद में कॉलेज ए तुम लोग यहीं रुको मैं इन लोगो स्पेशल ट्यूशन देख रहा था हूं ठीक है आ रहां गिरोक का वल्ला का मतलब है तुम सब इसने अपना गिरोक वाला अभी तक नहीं छोड़ा तू बालों से शुरू करते हैं और वो गिरोक वाला से पता नहीं तुम लोग कब मुसीबत में पड़ोगे बिना रिस्क के लाइफ बिना च्छपाई के पेपर की तरह है बिना जिप के प बात करनी है कैसे पेश आना है अमृता को पता होना चाहिए न उसने अपने मन में मेरे लिए अजीव अजीव से खयालत बना रखें यार यार यानि वो तुमसे घिरोक वाला कहती है तु भूल रहा कि वो हम दोनों की दोस्की भेहन है उसे ऐसे खयाल नहीं आने चाहिए य मुझे लड़कियों की ग्यालियां बड़ी आसानी से हर्ण हो जाती है खर यह सब छोड़ो फिलहाल तुझे अमृता से पीछा छुडवाना यही ना है लड़कियों के दिल में जगे बनाना बहुत मुश्किल है लेकिन खाली कराना बहुत आसान है अमृता तुस्त जो भी छोटा होता तो चेरे के साथ मैच करता मेरे दोस्त का एक बड़ा शोरूम है साथ चलो तो लेटेस्ट चश्मा दिला दूंगा लड़कियों की खुबसूरती को अप्रिशेट नहीं किया तो उन्हें बुरा लगेगा ज्यादा बुरा मत मनना बना तेरे घरवाले बुरा मा देखेना चल फिटले दोनों मंजूर नहीं तो कैसा चलेगा तो अब कि अचले करें पर अब फार करें कि अच्छे देखकर वह अच्छे आप यह चंद्रू वह सब मुझे देखकर हस रही है जोकर को देखके तो हसेंगे ना आप वो वाली हसी नहीं यह प्रेम की हसी है परेम के मैं यह हसी मेरे लिए है हां तेरे लिए मैंने सोछा मेरे लिए कि है जो किसे देख रही है मुझे नजरों से इन्वाइट कर रही है तो फिर सोचता क्या है प्रो सीड आइस क्रीम खिला पटाओं या फिल्म दिखा के पटाओं फिल्म देखते हुए आईस्क्रीम खिला के बताना वो है ना तेरा देखने गिरोक वाला लगे रहो हुए हाई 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 गिरोक वल्ला इसका क्या मतलब है गिरोक वल्ला तुम मुझे गिरोक वल्ला नहीं समझी, गी रोका वल्ला, इसको उल्टा करो, लव करोगी, तुम मुझे लव करोगी, तुम अब बोलो, तुम देखने चलेंगे या आइस्क्रीम पार्ला, तुम्हारे घर चलेंगे, घर, तुम अर्विन दो ना, वो दोनों चंद्रो और कृष्ण प्रसाद है न, हमार बहन अम्रिता, हमारी क्लासमेट है, मुश्क्रा रहा, इसका मतलब है कि बात बन गई है, हमारी भी सिपारिश कर सकता है न, मैं, मेरा नाम बता देना, इसका भी नाम बता देना, गिरोकुवला, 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 गिरोकुवल अरे रुपना, मुझे भी ले जाओ, लखता है आतों के पीजे भागना ही मेरे रशी पे लिखा है अम्रिता, क्या हुआ तुझे? क्या है तुम्हारा लादला बेटा? ऐसा क्या उसने कर दिया जो तु घर की चीजे तोड़ रही है, उससे क्या काम है तुझे? बड़ा भाई है ना, आरती उतार के राखी बनना चाहती हूँ, क्या तेरे दिमाग खराब होगा है? दिमाग मेरा नहीं, तुम्हारा लादला है ना, उसका खराब है बड़े भाई के बड़े में इस तरह बाते करते हैं बड़ा भाई? कैसा बड़ा भाई? सावित्रे, जवान लड़की पर हाथ क्यों उठाती हूँ, मैं पुछती हूँ, क्या हुआ बेटी? क्या हुआ? बताती हूँ नानी मा, आज तक कॉलेज में मैं सर उठाकर रहती थी, आज उसकी कर्तूत की वज़े से सर जुकाना पड़ा मेरी सहिलियों के पास जाके आईस्क्रीम खाओगी, फिलीन देखने चलोगी, होटल चलोगी ऐसी बातों से परिशान किया है कॉलेज में मेरी नाख कटवा के या मुझे देख के हस रहा है, अवेशा लोग तस्वीर उतारते हैं, आज यह तस्वीर अपने हाप कैसे उतर गई, यह क्या सर पे मौच? मैं उल्टा देख रहा हूँ, अबे यह देख रहा हूँ, यह लोग कहा चले गए, अबे घर खाली कर रहे हैं, अब आबे चीजें उड़के आ रही है, ऐसा कुछ नहीं है, वो चुड़े लोग कॉलेज पहुंचके अमरिता के कान बरदे होंगे, और वो यहां आके अपना अच्छा, अरविन ने बस्टॉप पे क्या किया था, बस का इंतजार किया, क्या कहा, बस के लिए इंतजार किया, बस्टॉप पे मेरी फ्रेंज से चेरचाड नहीं कि उसने, वो सब तुम्हारी फ्रेंज थे, लेकिन वो तो खुबशूरत थी, देखा अंकल जी, बात बद पीच में मुझे क्यों खसीट रहा यार, अरविन भी बचेगा और तेरा भी काम हो जाएगा, देखा अमरता कैसे चुप हो गई, गेरो कवला, वो क्या है, वो कोई भगवत कीता है, जो उसका मतलब समझोगी, वो जरूर कोई बुरी बात होगी, आंकल जी, बुरी बात है, इसलिए अरवन को गुसाया, और उन्हों को रेक किया, यही हुआ न, तो यह बात है, तभी तो मैं सोचूं, बिन बादल के बसात कैसे, उन लड़कियों ने जरूर कुछ कहा होगा, तभी इसने ऐसा किया है, बिल्कुल, बिल्कुल, आंटी जी, बहुत हो गया है, इसको त कुछ भी हो, अपने दोस्त के बहन के साथ शराफत दिखानी चाहिए न, मैं तो लेक्चर दे रही हो, तुम अपने भाई के दोस्त के साथ शराफत सरेती हूँ, अब भी करती हूँ, ए मिस्टर, आप जरू मेरे साथ आएंगे, तुम्हें किसने बुलाया हूँ, मुझे न अहा, अहा, बस मैं तो बचिया, अरे कृपा, यह गिरोक वला का क्या मतलब है, अंटी चीए, मरे होगे मारोगे क्या, अंटी का नाम लेती, तुम दबा के भागे, इनको गिरोक वला का मतलब चीए, दर्माद है क्यो बन किया, हमारे प्यार के बारे में सबसे धिंडोरा प तुम भी लड़कियों को छेडने लगे हो सुना, खून पी जाओंगे समझ लेना, अब जाओ, अब तक जो कुछ भी हुआ है क्रिपा को बोल दिया है न, अब जाके ये भी बोल, बिल पल पल खोया तुझ ने, प्यार तुही दो है मेरा तेरी चंचल चितवन में ही ये खो गया है दिल मेरा, तेरे रूप का जादू क्या घजब कर ड़या सुहनी सजनी मन में इक हसरत होने लगी, बस तेरी चाहत होने लगी दिल पल पल खोया तुझ ने, प्यार तुही दो है मेरा प्यार तुझ ने, ये, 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 प्यार ते बिला जिन्दगे बीतो क्या है और क्या कहूं सिर्फ जड़ा जहां है तेरी बातों को सहारा मिला है मुझे को, तेरी आउंखों का इशारा मिला है मुझे को तुझा मेरी मैं जा तेरी ये ही प्यार है दिल पल-पल खोया तुझ मीर तुही दो है मेरा लाँ, लाँ, लाँ ये प्यार तो उसे जिला ना ख़तन होगा चाह तो क्ये देप जलता रहेगा तू दिल का सहारा ना तेरे भी गुजरा मैं आमगा कहीं भी जो तुमने उकरा तुरो तो जामेरी वेजा तेरी ये ही क्यार है तेरी चंछल चित्वन में ही ये खोगया है दिल मेरा तेरे रूप का जादू क्या गजब कर गया सुहने सजनी मन में एक हसरत होने लगी बस तेरी चाहत होने लगी कि यहां चंद्रू के साथ जुएट कर रही थी क्यों मजाक सुझ रहा है मेरी जग मर्जी चंद्रू के साथ जुएट कर सकती हूं तुम्हें क्या मुझे कुछ नहीं है बिचारी तु यहां चंद्रू के साथ जुएट कर रही है लेकिन वो वहां किसी और के साथ ज्येट कर रहा है ये सब मुझे किसलिए मैं शहर जा रहा हूँ सोचा भाई बोलता जाओं बस रुको, कुछ कहने वाले थे न अगर नहीं कहा तो मैं तुम्हें जान से मार दूँगी नहीं बोला तो मुझे मार दोगी बोला तो उससे मार दोगी मुझे अपनी जान प्यार ही इसलिए बोलता हूँ देखो सिस्टर, तुम जैसा समझती हो वैसा चंदरू भोला नहीं है उसके लिए लड़किया गन्नी की तरह है उसके चेकर में पढ़के कुछ लड़कियों को बढ़ाई भारी हो गई, आल ही में एक लड़की का पाउँ भारी हो गया कौन है वो लड़की? प्रताप सिंग की बेटी, महेश्वरी देखो अमृता, मेरे दोस्त की बहन हो इसलिए कह रहा हूँ जल से जल उसको भूल जाने में ही तुमारी भलाई है मैं चला प्रताप सिंग जी नमश्कर मैं कौन हूँ आपको जानने की जरूरत नहीं है लखनपूर के जज राज सेखर के घर पर रहने वाला चंद सेखर और आपकी बेटी महश्वरी के साथ प्यार का कोई चक्कर है आपके जानकाड़ी के बगैर वो आपकी बेटी को भगा ले जाने वला है उसे खतम कर दो अंध्यों कैसी गाड़ी चला रहे हो अर्विन भाईया अर्विन भाईया अपने चंद को कुछ लोग मार रहे है अर्विन भाईय को कुछ लोग मार वहे है अर्विन भाईया अर्विन रहे है यह है अर्विन भाईया ये वहे अर्विन हुआ पाट अब जय दूणता है हाँ! पाज़ गुद्दित! वहाँईग भाज़ टाज़ अज़ लोगाईड़ वाज़ लोगाईगई! जब वोगाईगई! लोगाईग! ェ।च्छों प्तरूप प्तरूख झाल थार भट प्तरूख प्तरूख गया हमोग यह हम तरुह तरुह इार कमो छुम तरुह तरूए लग क्या कर रहे हो थे के दाले हो पेट्रोल जल स्चावट्री पोई आपने जाले पुद्धा लोग्या आ रहा है जडिया ये जडिया ये है ये पाने जो तेरा बाप आप उस थमेने के टुकुडे कर डालो अगए प्लीज चल रखाई मुझे मेरे दोस्त पर हाथ उठाने का अंजाम देख लिया ना फिर कभी इस पर नसर उठाके भी देखा तो पेट्रोल कैन नहीं, पेट्रोल टैंकर लाके तू और तेरे मंगले को जला डालूगा, खवर्दार, जलना जैस अब घर पर है मेडम? चूर पे गए हैं, क्या बात है? अरवी ने पताफ सिंग के गारे को जला के उनके घर पर तोड़ फोड़ किया मेडम क्या हुए भाई जाब? मैंने प्रताफ सिंग से बात किया का उन्होंने? एसपी साब ने भूमने मनाने की कोशिश की पर वो नहीं माने, जब नई गाड़ी देने की बात की तो मान गए गनी मत्य प्राब्लम साल हो गया कहां साल हो गया और भी बढ़ गया वो कैसे? प्रताफ जी ने मान लिये ना? वो मान गये लेकिन मार खाने वाला उनका भाई अभी तक ज़लाये हुआ है आगे क्या होगा कुछ नहीं कह सकता कुछ दिनों के लिए उन दोनों को कहीं बाहर भेजना ही बहतर है ऐसा इंस्पेक्टर कह रहे थे तो मसूरी में हमारे घार है ना? वहीं बैज देते हैं? डाड! यह सब क्या है? उससे डर के हम क्यों मसूरी जाएं? गलती उसकी है उसी के आदमियोंने चंद्रू को मारा था और उसके बाई को भी जला दिया था ये बात नहीं बेटे मेरी बात सुन चंद्रू अच्छा रड़का ये हम जानते हैं बाहर वाले नहीं जानते हैं ये देखो चंद्रू के बारे में किसी ने गुम्नाम खट लिखा है एई ये क्या है? चंद्रू के बारे में बेकार की बाते लिखे बेजा तुमने? तुम ही से पूछ रहा हूँ मैंने कुछ गलत नहीं लिखा है वो लड़की ही चंद्रू का अपने जाल में फास कर अब मासु होने का नाट कर रही है पक्वास बंद कर क्रिपा नहीं बताता तो मैं भी इस बात से अंजान रहती क्रिपा ने बताया? हाँ चाहे तो उसी से जाके पूछो पूछता हूँ अगर गलत निकली तो यह भूल जाओगा कि तुम मेरी बेहन है यह चंद्रू घरवाले डर रहे हैं कि हमारे यहां रहने से कोई गड़बर ना हो जाए चलो कुछ दिन के लिए कहीं चले जाते हैं आज चलना है चहर जाएंगे यानि कृपा के पास हाँ वह हमें बताय भीना चला गया था रात और रात उसके पास जाके टॉंग बेड कॉफी के साथ उससे उठाएंगे आउस नमबर क्या था नमबर टेन यहीं जगा है यह बंदा को है हो सकता है यही उसका जीजा हो भाई साब भाई साब क्रिश्न प्रसाथ है अंदर बिश्थर पर पड़ा पड़ा सपना देख रहा होगा जाके अंदर ही मिल लो चला अंदर हां देखा वाइटाउस में जॉजबुश की तर घोड़ा बेच के सो रहा है देख इसे में क्या करता हूं तु रुक जाब मैं उठाता हूं न एक रुपा हमने इसे यहीं उठाया तो हमें देखे खुशी के मारे पागलों की तरह चिलाने लगेगा उसका जीजा डिस्टर यह आदमी पलंक के साथ कहा का इब हो गया जीजू जीजू कोपाल जीजू कहा है सुछी तुछा तुझे ले जा रहे तु जाके इसके जीजा का हाल चाल पुष मैं इसकी क्लास लेता हूँ कौन सी क्लास इसको शॉक ट्रीटमेंट दिये बिना ये ट्रैक पर नहीं आएगा तु जा तो वो कौन है ए चंदरू तू यहाँ कैसे तो अर्विंद और मैं जैसे चारपाई भी उठा के लाए वो तू नहीं था अहां चीजा को उठाले ये ना वाले तुम हो कहां है वो यहार कुपाई यहां आयाता हो कौन है उसका बेनोई यार कुपते की तरह पीट दिया मैंने उसे चलो माफिय मांग लेते हैं तावे में जैसे आताव कुंते हैं वैसे मेरे जीजा को गुठे गवार अब सॉरी बोलना है शॉरी जा लो हुआ है मारीआ मुझे किताब करता है मुझे करते किता है अबे तेरी जो आज नहीं छोड़ा मारो, मारो, मारो और खुद मारो इसकी बॉनट तो पूरी तरह देमज हो चकी है अबे ये बॉनट नहीं डिखी है, बॉनट तो ये है मेरी धुलाई करने वाला तू है मैं? दो अंजान लोगों ने तुम्हारा कितना किया ये सुमकर तुम्हे बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाई और तुम मुझे मार रहे हैं? यस बॉस, वो लोग दो थे दो थे? समझ गया मुझे क्यों मार रहे हो? मैं तुझे जान से मारने के लिए आया था वो तो तेरी किसमत अच्छी थी कि तेरा जीजा मेरे हाथ फस गया ऐसी कौन सी गलती की मैंने? क्या गलती की? हमारे चंद्रो का उस प्रताप सिंग की बेटी के साथ ना जाय समन्ध है एसा अमरुता से जूट क्यों बोला तुमने? हमारा से जूट क्यों बोला? वह तुमने विश्वास कर लिया तो ऐसे जूट मुट का हावा दे स तह सब्सुबुरा एसस ने Ismama अमृता से जुट बोला इसने ये सुनके प्रताफ सिंग को अमृता ने ख़त बेजा मैं बताता हूँ तेरी प्यारी बहन चंद्रू से प्यार करती है इश्क फरमाती है लेकिन इसने ऐसा नहीं सोचा अपने दोस्त की बहन से प्यार करना गलत सोचा दोस्ती के नाम पर धबा है समझा इसलिए इसने उसके प्यार को कबूल नहीं किया इसने कहा मुर्दा को किसी भी तरह पीछे अठा दे मुझे सही लगा लगना क्या है यहीं सही है कोई भी सच्चा दोस्त ने सही सुचेगा सच क्या है जाने बिना चल्द बाजी में तुझ पर हाथ उठाया मुझे माफ कर दे है यहीं तुछी नो तुमारा न कोई बात नहीं वह भी फ्रेंशिप के लिए यहीं न मुझे खुशी है खुशी है यार चंद्रू अम्रिता की गलती के लिए मैं माफ्य मागता हूं अब चाहे वो उपरवाला ही कोशिश क्यों न करे हम कभी अलग नहीं हो सकते हूं आए आए आ आए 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 यार मुझको सबसे त्यारा यार ही जीने का सहारा यारी ही इमान है मेरा यारी ही बरदान है मेरा दुनिय में सबसे बढ़कर है मेरी यारी अर्य दोसिती बिना तो ये जिन्दगी है क्या ये दुनिया कुछ भी कर ले हम तो खोंगे ना जुदा दोस्ती बिना तो ये जिन्दगी है क्या ये दुनिया कुछ भी कर ले हम तो होंगे ना जुदा दो बदन है एक ही मन है एक हजाब नी यार के बिन्दाओं न सुनता दासता दिल की ये कांग भी चाहे जाए तेरा साथ नहीं चुटेगा तेरा जैसा कहा कोई चाहे मुश्किल कुछ भी आए ये आस्मा जुक जाए कर लेगा आपना क्या कोई यार रवन कभी न तूटे प्यार का अटूट बंधन तू है खुर्ट मुमनननन इलाउंक भड़न त्यार तेरा दो सुती बिन्ना तो ये जिन्दगी हा क्या ये दुनिया पिछ भी कर ले हम तो होंगे ना जुदा दो सुती बिन्ना तो ये जिन्दगी हा क्या ये दुनिया पिछ भी कर ले हम तो होंगे ना जुदा अद्ग कर ले हम तो होंगे जिन्दगी हा क्या जोराओ ऐसे छीए उनिया ये आदगलाग अपने मतलब की हा दुनिया साथ नहीं देती फूल देती, पल्वी देती, प्यार की ख्रेती जब साथ न कोई आए, सम छोड़ छोड़ के जाए जब दोस्ती मी काम आए जब कोई हुं दूती पट तो मेरे इनफोटों पे सम दोले का ही ना माए यार अब कभी न तूपे, प्यार का अटूट बंधन तू है खुटकू में चंदन, फिलों की घंगन खार देन दोस्ती बिना तो ये जिन्दगी है क्या यार मुझको सबसे प्यारा, यार ही जीने का सहारा यार ही इमान है मेरा, यार ही बरदान है मेरा दूनिया में सबसे बढ़ कर है मेरी प्यारी अर्य दोस्ती बिना तो ये जिन्दगी है क्या ये दुनिया कुछ भी कर ले हम तो होंगे ना जुदा दोस्ती बिन्ना तो ये जिन्दरी है क्या ये दुनिया कुछ भी कर ले हम तो होंगे ना जुदा कटार की धार तेज करो बॉस पेंटिंग करने के लिए आप क्या कटार इस्तमाल करोगे पेंटिंग करने के लिए नहीं मैं इसकी धार तेज कर रहा हूँ तो कि नपर इसके गड़न काटने के लिए एक वार दो टुकड़े बॉस ब्रश पकरने वाले हाथ में कटार मुसे देखा नहीं जाता बॉस यह मुझे देदीजी उन्हें मैं काटा लूँगा आहा शाबश मेरे लाल तु ही मेरा सच्चा चागिर्द है इस मैने से तेरी पग तुझे खुश कबड़ी पता है क्या तुझे नोगरी से निकाल दिया नहीं बाउस ने मेरी पगार पाँच परहा दिया अभी तुझे जेर आहे वह जा रहा है और भी बढ़ा दिया जीजु को अकल नहीं है अखल होता तो वह तशी को पालता है मुफ्तखोर कहीं का जीजु जीसे ब्रश पकरना नहीं आता उनका पगार बढ़ाते हो बिना पगार के काम करने वाले यहां बहुत पड़े हैं अभी पगले कहीं के आज केलके जमाने बिना पगार के कौन काम करता है बोल अप्रेंटीस अप्रेंटीस हां यानि आप्रेंशन नहीं जीजु बि मेरे पास नहीं है पिलाल दो लड़के हैं चाहिए क्या नहीं ओके पर्मिशन ग्रैंट एक काम कर मैं उनको काम देता हूं रहने खाने के इंसांद तू देख लेना कल काम कहां पर है राज महल में खाना वही देता है न वहीं देता है अरे हां ओई कृपा कबाल का इडिया है ब्राव कम से कम मुझे मनने वालों के मारने की लिए बनकर इस्ति मार करूब का बूलाव उन्मों को भाद बोए वी किनहां पर सथ है वो लोग आगे कहाँ है वह प मैं फिर सोनके पाई जाओँ ऐक काम कर तुँ एक दंड़ा लेस और अ जाको आप वहां क्या हो ऑन मुझे अ पता चलेगा तो वह पता चलेगा उल्स करने अ Чप किन अ दे तुझ क्या हो गया अब अख्कल के अंधे चुपके सागे पीट्वी भूद की तरह हाथ बारता है कौन वे तुम्हीं हाथ में तलवार लेकर कसवी की तरह डारा रहे हो मैंने जो अप्रेंटीस के बारे में कहा हो लोग आगए अप्रेंटीस कहा है कहा गाइब हो गया अरे आना तुम्हारे वज़े से मैं मार खा रहा हूं जीजु यही है ठीक ठीक है वहां क्या देख रहे हो जीजु पांचर हो गया कि अगर आप कि अगर आप कि अगर कि अगर इसकी उनकी अपरेंटीस नहीं है अपरेंटीस एपी पे आर वोई अवाज मंद जैसे मैं बोलता हूं मैं कोई परिक्षा देने जा रहा है जो स्पेलिंग सिखा रहे हो दोनों एक एक डंडे उठाओ और मेरे पीछ आ जाओ मैं उन्हें देखते ही उन पर वार करूंगा तुम लोग भी उन्हें मार मार के क्लोस कर दो यही तुमारी फास डूटी है कम आन फॉलो किसको मारने को बोल रहा है जिसे मारने को कहता है मार देते है पहला डूटी है चल वो किद्ने अपर से बाउस को मारने के लिए उनके पीछे जा रहा है आउसको वो लोग कुलोस करें उसके पहले मैं उनको कुलोस करता हूं देखो उन्हीं दोनों में से एक है वो रुखो देखो वो मुझे ही रूट रहा है कहीं इस बीच वो लोग बहुत सो खतम तो नहीं कर दिया एए तोचता है भागने से तुब बच जाएगा तुझे खतम कर दूँगा कम ओन संभाल के एए अपंटीस लोग संभाल के आना सॉरी आ रहे है कम ओन चार्ज कर दोगा कर दोगा है कर दोगे में कर दोगें आजा बे आजा तुम दुनों नहीं मेरे बॉस को खाट के साथ किड्नैप किया था ना तुमें मारने के लिए ही मैं और मेरे बॉस निकल पड़े हैं कि खड़े क्या देखरें कदे मैंने क्या कहा था हां मारता हूं तुम तुम दोनों ने तेरे जीजा ने ही मानने को कहा था हमने मारा बेवकुफो मैं इसे नहीं किनापर्स को मानने के लिए कहा था भागने के लिए त्यार हो जाओ इने अरे वही जब मैं उस दिन सो रहा था तो मुझे खाट सहीद उठा ले जाके मेरी दुराइक तुन लोगो अरे कितने परसा आये हैं मुझे पताने वाला यहीता और तुम लोगों ने मार-मार की से ही अदमिरा कर दिया गोपाल बेटा गोपाल अरे तुझे क्या हो गया गोपाल आखे खोल गोपाल आखे खोल उठ्जा गोपाल उठ्जा गोपाल कुछ बोलते सही गोपाल को कि सलाम अब्दूलकलाम भैया ह definition क्या हुआ इसे तुमारी सादी कर दुपार ये तुन मार के यह मेंटल हो गया है सॉरी अरे सुनो गोपार यह कृष्ण प्रसाद है और मैं तेरा भावानी शंकर हूं और तू मेरे साथ काम करने लो वर्कर एक गोपार यह लोग को नहीं जानते हैं प्रसाद करते हैं तो अपने साथ ले जाएंगे तो काम नहीं होगा मेंटल हो जाएंगे इसे यहीं पर छोड़ दो नहीं यार कभी ना कभी इसकी यादाश वापस आएगे और इंसान बनेगा तब यह उन लोग को पहचानेगा और हम उन्हें पीटेगे तब तक इसे अपने सासी रखना होगा कम ऑन कम अ अ अब माल गाड़ी के उलाद लोग गाड़ी के ब्रेक फेल होने से मरते हैं तू ब्रेक मारें हैं क्या है एक कोन तुम लोग क्या है या पूछ है हो वहल में पैंदी कर लाए है आताई गेट खोलना चाहिए ना हम खाकी वर्दी क्या पहलने खुद को किरन मेरी के भाई समस्ता चल जल सकते गेट को अधे रोको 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 अधा यही पैलस है राजमहल राज घराने के लोग यहीं पर रहते हैं उन्हें हमारा काम पसंद आया तो हम कहीं इसे कहीं आहिस्ता नहीं उतर सकते क्या अब लंगबूर की अउलाद शा अब बहुत मुश्किल से पैलस मैंजर के हाथ पैर जोड़कर एक लाग रुपी के कांटक्ट मिला था मैं हाथ जोडता हूं मेरी रोजी रोटी मलची ना अबे अंदे की ओलो दिखाई नहीं पड़ता है क्या ओई चिडिया से रहने वाले चेंगली जानवर बेरे यहां कैसे आगे अपन्डिस लोग जान से बाटो लोंगे समाल के समान नीचे उतार चोर की तरह क्या देखते हैं सामने से अच्छ इस तरह जाएंगे तो कईसे चलेगा सब कबूल करके तो आएं थीक बोल रहा है महीना भर तो रहने पड़ेगा मैं कुछ नहीं जानता चलना यार पंदर दिन तो रहते हैं इसे क्या देखते हो बच्चे की जान लोगे क्या अजीब आद भी है उसके लिए मैं काम करता हूं या फिर मेरे लिए वह काम करता है बाप्रे पिता समल के आई चल्दी उतारो जल्दी उतारो अला यह ले पकड़ प्लीज पिंकी पिंकी रुको ना देखो आजकल तुम बहुत शैतान हो गई हो अगर बात नहीं मानोगी तो पीटूंगी चल्दी हाई हाई की रोका वल्ला क्या मैं आके एक्स्पेन करता हूं अरवन क्या है मैं बाद देता हूं बाइए बाइए गाड़ी आ गई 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 अर यह अटव यह सीडि कोई जल्दी अरे तुनों इन डुमोंगेंस आटाओ उधर ले जाओ जल्दी आएं यह क्या बिजिले के कि यहां खरिया काड़ी को हचाव सब्सक्राइब से चल देए तुना नहीं कि अ यह जाजमाल की राजकुमारी आ रही है यह लंदन में पढ़के आई है क्यों यहाँ कोई स्कूल नहीं है यह ले ले यह ले पढ़ाय करके आ रही है बच्पन में गई होगी पढ़ाय खतम करके अभी लोट रहे हैं बिचारी कि आरे एक लास में छे से साल पढ़ी होगी अब हम सबको पढ़ा सकती है हाई मोसी आओ पद मेरी आओ बेटी तुम भी क्या याद करोगे तुम्हारे खादिर और दो चार दिन में यहीं रुक लेता हूँ लोंडिया को देखते ही रादा बदल दिया मिया राज घराने का मामला है तुम्हारा गिरोक वाला यहां नहीं चलेगा लेने के देने पड़ जाएंगे तुम्हारी कातिर रुक रहाँ यहां अच्छा जी कहा है फोन पर बात करें वेलकम ओम वेलकम पद्मोनी बेड़ी हलो ऑ लो इन की चीज़े ने रखी हैं इसी ने इसी भुखारी में रखी है पॉर यहां से नहीं निकाला तो तुमको निकाल दूगा यह कचरा है निकाल निकाल नहीं आथ अब मंटल इस तरह क्या देख रहा है चलो से लेके जाओ अधर उठाव सब ले जाने के लिए कि खुमा कि मेरे हात में थमा दिया ले जाओ यह सब ओई त्रमूर्थियों इदर सब्सक्राइब आए उठाके दूगा तू कहा जारा वहाँ नहीं उदर जा कर देयो लुदर ऊंट ओप कर दूगाए यह दरा नहीं है सर वार्निश है या गरनिश है फॉरन साफ नहीं किया तो कांट्राट कैंसल कर दूगा साब मैं हाज जोरता हूँ ऐसा जुलम मत कीजिए साब अरे मुफद कोरो खोड़े कड़ी क्या देख रहा है जल्दी से साब करो ना साब मैं क्लीन करता हूं साब तो फिर करते क्यों नहीं आप इन पागलों को पेइंटिंग काट्रेक्ट दिया किसने यह मैनिजर करें यह ठान्मु अब मारिकिया अजे जाबर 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 जागी weekends... जादी वोणिए्टी आजिए एप्रू वोण मैग्स! वोणोपिएखदी वोणे वोणिए! मैं अचिकिक किर्दा हा lucky... वोणिए वोणे ऴुङमिए! वोणिएए हा लोणिए्एँ distraction! वोणिएएएएएएएएएएएएए वोणिएएएएएएएएए!! प्रभुद। हुआ हुआ Greece हुआ हुआ ऄया हुआ ल Efendi कि लंळ आ भते हुआ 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 सुआ प्रुआ Josh एवन चुपोजा यार चुपोजा एवन बसका रासना इदर आओ यह कैसी है हाँ कैसी है है तुम से ही मैं पागलों की तरह गला फार रहा हूं तुम खड़े-खड़े बतीस ही दिखा रहे हो तुझे तो रुक जाओ वो सूटके सुठा कर उसके सर पर रखो वो सब उठा कर पर मिन बिट्या के रूम में रख दो अंदर सॉरी अंदर आने की जरूरत नहीं यहीं पर रख दो हमें मालूम है रुको हम उतारेंगे झाल वो जुल यह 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है कि यह चीक में कि आवाज कहां से आई थी किसी को मौत से बचाने के लिए कुछ भी करो बुरा नहीं है मुझे माफ कर देना हुआ अब बेटी उसकमीने को काट डालो तो गल्ती कर रहे हो रेज सुनो यार चोड़ो चोड़ो यासे उसको चोड़ो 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 जो काम मुझे करना चाहिए वो लोग कर रहे है चुपए पपे चोड़ो चोड़ो उसे छोड़ दीजिए उसने कोई गल्ती नहीं की छोड़ दीजिए हमारी बात सुनिए हमें करणट लग गई भी करणट लग गई लेकिन कैसे बैटी कायन चलाने के लिए हमने स्टावन किया तो करणट लग गई विरा उसीने आ के हमारी जान बचाई दादी मा अरो पापरे करणट लग गया इस प्लेलेस क्या मैं मैनेज़र हूँ मेरी जान करके बेना करेंट लगता है इंपसिबल यही सुचे राज कुमरी उससे कुछ हो गया तो लाख रुपय का कांटर्ट हाथ से निकल जाएगा जागे बचा लाख रुपय तो तो मत जो तो पहले से में तो ले बैं अपने इसी तरह शॉक लगा था और इसी तरह मैंने मारा धड़कने बंद हुई और सासे रुग गई थी तब उन्हें अपनी शासे देके बचा लिया मैंने उसका अच्छा अच्छा एसे ला दिया तुम लोगोंए इतनी आसानी से मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी यह मेरा पदन है यह पेदी के बोड को पूंचते पूंचते हम लोगों को आदत पड़ गहीं है थोड़ा प्यार से पूच्छा नहीं जागा अबे ज्यादा मत जिसो चमडी उधर जाएगी अगर वो रंग निकालना है तो हफ्ते फर काश्टिक सोडा में दुबो के उपालन पड़ेगा क्यों अभी तेक तुम लोग नहीं गये तेरे दोस्त कह रहे था तो फिर गये क्यों नहीं जा रहा हूं अब तुम गिर्गड़ा ओगे तब भी नहीं रूखूंगा तुम बड़ी राजा महरा जाओ जो मैं तेरे सामने गिर्गड़ाओंगा अरे चलते बनना स्षब जी पनमत्या जीयेगी के अनल कवसी ऐती मृस्तौ अगर तुमारा राकांट्रक्ष्यानल नहीं होना ही तो इन दोनों को यही रखना पढ़ेगा गा इन्हें यही रखना पड़ेगा इन्हें भेजना नहीं चाहिए राजकुमारी जी का हिकुम है कभूतर एक मारी दिखाना इसके पाउं में क्या तावीज बनी है क्या तावीज मुझे दिखाना अब तु अपका काम तेखना यह नर है के नारी जाना करती के लिए माफी चाहती हूं एक बार अकेले में मिलना है पदमिनी हाई हम खुद ही आपको बुलाने वाले थे इतने में आप आगए इसलिए एक छोड़ा सा गिफ्ट हमारी जान बचाने के लिए है हमारी जान बचाने के लिए है हम् क्यों एक थैंक्स में बोलेंगे आप थैंक्स यह वर्कम बाई देखा राजकुमारी ने क्या दिया मुझे डाइमन रिंग है अमल के रखना तडकी में काम आएगा तक कर यह अंगोठी तुझे खुद दी उस लड़की नहीं हाँ यार उसने अपनी उंगली से उतार के मेरे हाथ में दिया यह कोई मामली अंगोठी नहीं है उसकी मुहब्बत की निशानी है यह अंगोठी आईयो भाई साब चलो दाड़ी हाई दाड़ी हाई कमान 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 मैं सुछाग देखा दा माची आपको देखके यह कितनी खुश हो रही है और एक आप है एक बार भी फोन करके पूछा इसके बारे में जब देखो फॉर इंटोर बिजनेस बिजनेस ओके ओके अपके बार हम आपके नतनी की शादी करा के आपनी बेटी और दामाद को अपने साथ लंडन ले जाने के लिए ही आये हैं आपके पर आंटा चलो अटाओ तो रुक्चाओ रुक्चाओ अभे इसे कोई फूल समझाय क्या तो हलके से पकड़ा ओए मैंने पकड़ा है कब था पकड़ने से पहले तुम लोगों ने उठा लिया हुं सही कहा है उसे नहीं पकड़ा मैं देख रहा था तो फिर क्यों नहीं कहा है काम करते हुए बात करने के लिए मना किया है बौस कर ना रो इतनी बड़ी घड़ी का सत्विनाज करते हैं नालाए का तो लग काम कर नेकलाये हो या मूझ दपनाने के लिए हो आखिर इसे तोल रहे किस से इप अब आब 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 क्या है कि वो इस से जीजादे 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 क्या हुआ कैसा शुर रहे साब जी 200 सालों से जिस घड़ी को संभाल के रखा था उसे तुम लोगों ने थोड़ दिया बाप प्रे, कितनी पुरानी है कीमती होगी सोच कि में डर गया था बक्वास बन का रखल के अंदे तुम क्या जानों कितनी कीमती है दादा पर दादाओं के जमाने इसे संभाल के रखा था तुम लोगों ने बरभाद कर दिया ऐसी नहीं आए आप चीज आप कहा मिलेगी कहीं नहीं मिलेगी शिवाय कबारी के तो चुप हो जा, चुप हो जा, मिंटल कहीं क्या गलती होगे माफ कीजे साब जी तुझे माफ कर तू, तेरा कॉंट्राक्ट कैंसल करके दूसरा कब राम यादाओ, मैंनेजर जल्दी आ मेरा कॉंट्राक्ट कैंसल मत करिया आपके पार बताओं साजी यह मैं आ गया हाँ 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 अरे हसोबत नालाइक हो हाँ हाँ बेखुब कहीं के अख्याद रहे तुझे फिसलने के आदत पर गे तुझे पता नहीं कहीं से लेकिन आगर मैं कुछ ज्यादा ही फिसल रहा हूँ हाँ अर्य घड़ी किसे तोड़ी साब बात यहीं कि मेरे लड़के इस घड़ी को समाल कहीं ला रहे थे जैसे आपके पर फिसले वैसे इनके हाथ भी फिसल के साब तो तुझे इंतर करतूंगा साब जी साब जी मेरी बात सुरिये साब जी मेरा कॉंट्रेक्ट साब आप उनसे बात कीजिए न हमारी लिए अब बात करने के लिए खुछ भी नहीं रहा है आके वाउचर में साइन केर आप आप जाए प्लीज नहीं पुरानी घडिये साब मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ आप जाए प्लीज मैं आपके वाउचर साइन करता हूँ आप चलिए चलिए निकलो यहांसे क्या हुआ यहांसे क्या हुआ भाई दुख मैसूस कर रहे हो दुखी हो रहे हो तुम क्यों दुखी होने लगे तुम लोगों को नॉकरी पड़एक तुम मुछे मुछे जाँ आप जाँ लोगड़ सोचआ मेरी किद्मत को भी तोर दिया कंबक दूने में कहा जाऊं मैं ब्रॉब पकड़ मुझान के लिए तुम लोगों को अलग से बोलना पड़ेगा अजा तुम का जा रहे हो तुम इने तो जाकर फरनिचर उठाने के लिए कहा अभी तक जितने फरनिचर तोड़े काफी नहीं क्या अब और किसी फरनिचर को हाथ रगा जा निकालेंगों मैं खबर दर अरे तुम लोग जाओ तु ओरे पूरे दिवर को साफ करो अरे तुम बाहर जाओ ना अरे मोटू तरह तु बाहर जाके वह ठीक सब्सक्राइब यह पूछ नहीं नीचे पोश्णा अरे इन लोगों ने मेरी जान नेने की कसम खाई है भाई साब और थड़ा प्यार से रखड़ो उतना जोर क्यों लोग आ रही हो दीवार को कहीं चोटने लग जाए अरे जोर से रखड़ो जोर से रखड़ो अरे बाप ने बाप यह जब मेरी करमां का फ़ल है करीप आख सब्सक्राइब हुआ हुआ है हुआ है है थोड़ा सर पर गिरा दिया इसने जान पूझ के थोड़ी किया वल्ती से चुट गया सास नहीं हारे इसके बेहोश हो गया पानी लेकिया हो पानी यह गंदा पानी है इसे फेकर साफ पानी लिया ज़्दी कर जा अगरे जीजा के सिर पे हाथ फोड़ा गिर गया रुक जा जान से माठा लूगा अगर इन लोगों पर नदर रखो अगर इन लोगों ने काम नहीं किया तो फौरान आपको बताता हूं बंकर माठ डालूगा यह लोग कोई भी काम ना कर पाए यह तुम्हारी दिम्हेदारी है अच्छा कब उतर कुरियर सरीस आ गया क्या है पड़ो हां रा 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 सुन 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 जड़ा जाने कहां दिल खो गया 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 वो गया जाने मुझे क्या हो गया सांसों मैं तू, खावों मैं तू मैं क्या करूँ है यह यह प्यासा है दिल प्यासी नजर ढूंडती कोई मेरी जाने जिगर सुन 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 जड़ा जाने कहां बन ये खो गया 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 दिल गया जाने मुझे क्या हो गया सीने में अर्मान है प्यार के जरकन में तूपान है प्यार के कर ले अर्मान पूरे कर ले कल क्या होगा क्या बता कही न कही तो मिल जाएगा मुझे को मेरा दिल गवा अच्छा हम दोनों मिलके डिस्कों में नाचे गाएं सुन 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 जरा जाने कहा बन एक हो गया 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 दिल गया जाने मुझे क्या हो गया सासों में तू भाबों में तू मैं क्या करो है यह यह प्यासा है दिल प्यासी नजर ढूंडती हूं मैं तुझी जाने जिगर मस्ती की ये रात है साथिया हुआ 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 मेरा दिल तो दिवाना है मुझे को पता नहीं क्या करूं मचल रही है दिल में किसी की अपना बनाने की आर्जु अपना थोई है तेरे सामने आशिक बनाया तेरे नामने माहु में ले ले मुझको अपना बना ले मुझको सबना ये ही है मेरा जाल थोड़ा कर ले अब तो सुन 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 जेरा जाने कहा मन ये खो गया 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 दिल गया जाने मुझे क्या हो गया सांसों में तू खाबों में तू मैं क्या करूँ हाई याई यो प्यासा है दिल यासी नजर धूंडते को ही मेरी चाने जिगर सुन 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 जैता जाने कहां दिल खो गया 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 वो गया जाने मुझे क्या हो गया अज़ा जाने अज़ा जाने अज़ा जाने लाइडीज एंजटनलमें मैं आप साब को ऐसे ख़बर सुनाने मुला जिसे सुनकर आप लोक्त सर्प्राइज होंगे आओ बेटी बद्वनी मैंने अपनी बेटी के लिए हर तरह से उसके काबिल दुल्हा ढूंड लिया है और वो कोई और नहीं मेरे जिग्री दोस्त का बेटा है डॉक्टर शरत रथोड जो लंडन में प्रेक्टिस कर रहा है हलो अंकल आओ बेटी इदर आओ भाई साथ मुहुरत का टाइम नेकल रहा है शगुन देदिए आओ ओक्योप एई देदो मुबारको चल मेरे साथ अगर उस लड़की के साथ तुमारा मेल जूल ठीक नहीं है वो सचमुझ तुछ से प्यार नहीं करती वो टाइम पास करने के प्यार का नाटक कर रही है अगर इसा नहीं है तो वो सगाई के लिए हां कैसे कर रही है बोलो मुझे यह नहीं लगता है कि वो खुद मान गई होगी जरूर उसे मजबूर किया होगा अबे चुपो जब अगर उसे किसी ने मजबूर किया तो वो इस तरह मुस्कुराएगी उसका चेरा तो देख थोड़ी भी शिकर नहीं उसकी माते पर जरूर उसकी मर्जी के साथ यह शादी की जा रही है कि अजै कि मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है अट को सबके सुने के बाद मेरे बिट्रों में आ जाना अब क्या बोलते हो मैंने जो कहा वह सच है अरविन वो लड़की मुसीबत बे है इसलिए रात में तुम्हें अखिले बुलाए है क्या है उससे मिलना तो दूर उस लड़की के बारे में सोचना भी गलत है चलो चल के सोते हैं सुबह होते ही घर लोट जाएंगे ऐसा नहीं है चंद्रू यह लेटर हाड में गया यह लेटर चलो चलो बाहर चलते हैं चलो देखो साथ को बाहर ना जाए इसलिए चंद्रू ने बांदिया है झाल आए बांदिया है मेरा इंतजार करकर के बैचारी सोगए जड़ा उठाते हैं धूका जा रहा है क्यों नहीं उठाया है तो यहीं रहे के कोई आया तो क्या है कि वेल की आवासे सिगनल दे मुझे वह लिया तो दे की तरह कैसे भी चलेगा हि को एक बार पजया कि दिखा हूं वह मैं सब जानता हूं तों मतना है जाया है अब हो कि अब हो करना भूल गया हाँ हम अ कि अ हुई रजब यदिन इं अ ऊ के अ ऊफ अ यह थे हुई हैं अ नपकी आद। गो बगलो टोब गो जया उता है गो एगा गलों या पाट एचा ऊगलों अहा है भुछ्ष्ष्ट करें व्ग जया ये का उछिंग ए हुछ्छा कर दो प्लोंग पुझा मनना चाहते हो। मनना चाहते हो। मननना चाहते हो। भागने वाले वह दोनों अगर नहीं आये तो तुम्हारी जान ले लोगा। सहरी, सहरी उदोने आरे हैं। कि उसे क्यों बात कर रखा है मेरी जुरूरत है न उसे छोड़ दो इसे खोल दो कि उसे पकेड़े कर बांदो हाथ अर्विन की गल्ती है तो इसे कोई भी सजा जीजिए तु क्या कह रहा उसका इसास है तुझे हमारे घर में आके हमारी पदमिनी बेटी पर इल्जाम लगाता है तो गल्ती करने वाली तुमारी पदमिनी है अर्वन जबर्दस थे उसके कबरे में नहीं गया वो गया है तो उसका बुलाने पर कि अधिया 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 नौकरानी के आते ही खुद को बचाने के लिए मासूं बनकर चिलाने लगी और अर्विन को दोशी ठेराया यह चंदू अधिया अर्विन तुछ फुपो जा वह सब्च तुमसे प्यार करती है यह सरफ हवस की भूख है यह आज मुझे जानना है यह क्या यार इन लफों के बातों पर विश्वास करके तुम मेरे बैटी पर शक कर रहा है अई वो सरिफ टेरी ही बेटी नहीं मेरी भी है हमारी घर के बैटी पर सब के सामने कितना घटिया इल्जाम लगाया है पद्मीनी ने कोई गलती नहीं कि ये थाबित करना हमारा जिम्मा है देखो बेटी कल रात इहीं तुम्हारे बेडरूम में आया था जी हाँ इसलिए आया था नहीं पता नहीं पता तुम्हारे बुलाने पर ही तो ये तुम्हारे कमरे में गया था हमने इसी बुलाया हम क्यों बुलाएंगे ये सरासर जूट बोल रहा है मैं जूट बोल रहा हूं जूट तुम बोल रही हो या मैं शौक लगने पर जब तुम तरप तरप के मर रही थी तो अपनी सासे देकर इसने तुम्हें बचाया वह जूट है जब सब लोग इसे मार किसकी है किसकी है यह अंगूठी यह अर्विंट के हाथ में कैसे आ गई यह तुमने नहीं दिया यह सब के सामने का समका के कह सकती हो नहीं कह सकती क्योंकि यह अंगूठी अर्विंट को देने वाली तुम हो इसने अर्विंट के साथ प्यार करने का नाटक किया और उसके मन में आस जगा कर उसको तरफाने लगी अब सब के सामने अंचान बनकर अपनी गल्दी छिपा रही है इसी और की बीवी बंने वाली है यह जानते हूए भी आदी रहत को अर्विंट को आपने कमरे में बुलाया I don't care. You're nothing but a liar and a cheat. You're the one who is cheating. No, you're the one. Bus, करो. You are. Bहुत हो गया. Bus, यार. कम से कम आपकल सच्चा ही बाहर आ गई. हमने जरूर कोई पुन्न किया है. चलो. Please. इनकी बाद उमे आकर शादी मत रोकिया. जरा सोची. मौसा जी. उन्हीं जाने के लिए बोलिए. सोच यूहे खाके बिली हच को जाने वाली बात होगी. बस कीजिए. अब इसके आगे हमारे बारे में एक भी लफ्स कहने का आपको कोई हक नहीं. पजमी नहीं. इसको कुछ भी बोलने का हक नहीं. Get out. I say get out. शुक्रिया यार, अच्छी महमान नवाजी की तुने. चलो. सुनिए. अब हमारे यहां रहना ठीक नहीं होगा. चलो चलते हैं. मैंने बहुत सी लड़कियों से मुझसे लाव करोगी पूचा है. लेकिन तुमसे ऐसा कभी नहीं पूचा. क्यूंकि मैं तुमसे सच मुझ प्यार कर बैठा. मानता हूँ यह एक गल्ती की है मैंने. गुडबाई. रुको, तुम्हारे दोस्ते हमारा चक्कर है बोलके हमारी शादी रुकवादी. पूरी दुनिया के सामने हमारे परिवार वालों का सर जुका दिया. अब सुनो, अगर हमारी शादी होगी, तो वो तुम्हारे दोस्त के साथ है. और वो शादी इसलिए नहीं कि हमारा उसके साथ कोई चक्कर है तुम्हें उससे हमेशा के लिए अलब करने के लिए Count your days कर आईये जी आयीए आप हम शहर से आ रहे हैं अर्विन का घर यही है ना आईये यही है यह साथ प्रतावकर राजगराने के हैं इंके घर की बेटी क्या अर्विन से रिष्ठी की बात करने आये हैं लड़की है राजकुमरी पदमीनी ये उनके मौसा मौसी है प्रश्रीफ आईए, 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 अरवीन, क्यंद्रू, अरवीन, पद्मनी के, मौसा मौसे आये है, तुम्हारी पद्मनी के साथ शारी की बात कर रहे है, जो हुआ सब मैंने बता दिया, ये गलती ढूनने का वक्त नहीं है, सब कुछ हम भूलने के लिए तयार है, हम एक दूसरे की आनबान और शान के बारे में बहस नहीं करेंगे, क्यूंकि आपके बेटे को हमारी बेटी पसंद है, और हमारी बेटी को आपका बेटा, और सोचने की क्या बात है, अगर आप हाँ तो हम शगुन दे देंगे। शगुन का थाल लाईगे। आपकी पदमीनी ही नहीं, आपका पूरा खांदान उल्टा आओकर तपस्या करे, तब भी हमारा आर्विन नहीं मिल सकता, उठाकर ये सब बार जाईए। तुम्हारी चौखट पर खड़ा हूँ, इसलिए कोई भी मनमानी करेगा। एए। चंद्रो! दिखिए, इतनी बेज़दी के बाद यहां रहना ठीक नहीं। चलिए चलते। कोई बात नहीं। जो कुछ हो हम भूल जाएंगे। लेकिन आपके घर में भी शादी लाए एक एक बेटी है। यह मत भूलिये। हाई गौतम। हाई। तुम कब आए। अभी अभी माने कहा कि तुम्हारी शादी के बाद हो रही है। इसलिए चला आया। उसके मन को अभी अभी ठंडक पहुंचिए। उसे फिर से जराने के लिए माचिस लेका आया हो। ए तुनो यह हमारी फैमिली मैटर है। तुम जरा। ए गौतम। यह हमारा फैमिली मैटर नहीं है। मेरा परसनल मैटर है। तुम जरा। तो यह बात नहीं, अर्विन देखो, मारे घर वाले कितने मायूस हो गये हैं मायूस क्यों होंगे? मैंने कहए दिया न हे रिष्टा मुझे पसंद नही है अर्विन, उस लड़िक को क्यों मना कर रहा है? मुझे वो पसंद नही है तुझे पसंद नहीं है तेरे दोस्त को मेरे दोस्त को पसंद नहीं, इसलिए मुझे पसंद नहीं पसंद नहीं? तो घराय महमान के साथ ऐसे बिशाते हैं हर बात की हाद नहीं होती क्या इस घर में कोई भी कुछ भी कर सकता है इस घर में किसे क्या करना है इसका फैसला करने का हक आपको नहीं है मेरे माबापको है चुपकर तुम किस से बात कर रहे हो जानते हो वो भला क्यों जानेगा उसकी नजर में पराये लोग हमसे भी वड़कर है चंद्रू पराया नहीं है इस घर में हम दोनों एक समान है वो तुम्हारे लिए जो भी हो ले एक बाद अच्छी तरह से सुन लीजी आप लोगों से अपने आप से यहां तक ही मेरे माबाप से भी बढ़ करें मेरे लिए लिए इतना सब सुनने के बाद यहीं पर क्यों खड़ी हो और यह बिसर बादो और चलो भाई साब आप मुज़ूर्ग है फिर भी ऐसी बाते करे लीला गलत मत समझना इससे पहले वो हमें यहां से देख्या मारके निकाले हम खोड चले जाते हैं सुनिए उसका गरम खोन है इंजाने में कुछ बोल दिया उसकी तरफ से मैं आपसे माफिय मांगता हूं अरे डैडी यह क्या अंकल और अंटी किसी धुखी हो रहे देखिए अर्विन के जो बात पसंद नहीं वह आएंदे इस घर में कोई नहीं करेगा अब चले मां तुम भी चली आंदर चले अरे चली माजी आपर मुझे बुलाया सिपा इस घर में क्या-क्या हो रहा है? तुछ जानता ही है माना कि अर्विन मेरी कोग से जन्म है लेकिन मैंने तुझे और चंद्रू को कभी पराय नहीं समझा चंद्रू ये सब क्यों कर रहा है मेरी समझमि нет या रहा उसी की वज़े से अर्विन दिशादी के लिए मना कर रहा है हम लोग रिष्टा जोडने के लिए तयार हो गए इसलिए नहीं कि वो लड़की राज खराने की है हमारे अर्विन से भूल हो गई है उस भूल को भी भूला कर रिष्टा लेकर आने वालों की बेज़द ही करके भेजना अच्छी बात है क्या, उसकी जगह अगर हमारी बेटी होती तो, एक जवान बेटी की मा होने के नाते कह रही हूँ, अगर उस लड़की के आंसों को हमारी लिए श्राप न बनना है, तो अरविन को ये शादी करनी होगी, तो क्या करेगा मैं नहीं जानती है, इस मा की मदद कर बेटा, ऐसा मत बोली है माजी, एक शादी जरूर होगे, चलता हूँ क्या यार, कुछ बोलना चाहता था, बोल, मैं जो कहूंगा तुछे पसंद नहीं आएगा, फिर भी मानना ही पड़ेगा, अरविन्द और पद्विन की शादी होनी ही चाहिए, हाँ चंद्रू, वो अभी भी पद्विनी से प्यार करता है, अगर तू नहीं मानेगा, तो व चंद्रू, जैसा तुम दर रहे हो वैसा कुछ नहीं होगा, पद्विनी ही नहीं, कोई भी कोशिच करें, अरविन्द और चंद्रू कभी अलग नहीं होगे, ये बात नहीं है यार, वो अभी भी उस लड़की से प्यार करता है, ये बात आखिर मैं क्यों नहीं समझ पाया, यार, अरविन्द की खुशी के अलावर और मुझे क्या चाहिए, अगर अरविन्द शादी करके हसी खुशी रह सके, तो पद्विनी के जरिये मुझे कुछ भी होजाए, कोई बात नहीं, अरविन्द को किसी भी तरह मैं शादी के लिए राजी करूँगा, थैंक्स यार, थैंक्यों भ्यूँ देर अजय है, देरे अर्विन्द की खुशी नहीं प्रविन्द की खुशी खुशी रह बात नहीं, अरविन्द वह दिखा दिखा आज उन दोनों की शामत है वह कोई भी वह जबी आए वह जिन्दा नहीं जाएगा अरे हडिये हडिये कहा है वह वह देखी बॉस्ट वो दोनों है तुना रशकार हां आपको फलंग के साथ किड्नाप करने वाले वह दोनों ही तो है वह देखी बॉस्ट चेहरा चुपा के जा रहे है चली पकड़ते हैं आज तक तो तुम मेरे भेजा ही खाता था आज मेरी जान काऊँगे क्या यह इस तरह नहीं मान गए चलो का अबीस तुम कि अउलाद वो इसदर के दामाद हैं महाराजा है यह उन्हें कि नबर कहता है इसे जुना को ठीक करने पड़गा लगाओ हाव हो हाव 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 है हर्थ है मेरे अगनवापी हुपी हुपोले त्यार की शहराई बड़े दिनों से पिया मिलन की रात ये रंग लाई जरप यार से तुम देखो हमको महदी फिर अची सजना तेरी बिंदिया चम चम के तुट्या हाल हुआ अपना तेरी बाँ में आके खिल गए दिल की ये जलिया मेरे अगनवापी हुपी हुपोले प्यार की शहराई बड़े दिनों से पिया मिलन की रात ये रंग लाई मेरे झाओ गजदे ऑना विलन की भाई लाई पिया खिलन की रात ये लाई ये अजए ये लाई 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 वाई लाई लाई है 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 तेरी पलके या गुलाब है तेरी आँके लाजवाब है गोरे गोरे गाल तुम्हारे चंद्रुमा से चंगे दिल में खुशियां बेहसाब रै आँकों में बस तेरे खाब रै प्यार प्यारे चंचल भन में अर्मतई मचले खन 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 आज तुम्हारे बोल रहे कंगना भाहों में बरले मुझको मेरे सज़रा पल भर में बदल गया है हाल मेरे दिल का तेरे मिलने के रुत्वाई तुम्हको होना तरसारा मेरे अंगनवा पिऊ पिऊ बोले प्यार की शहराई बड़े दिनों से पिया मिलन की ही रात ये रंग लाई गुम तलाक चिक गुम तलाक चिक गुम दुलहनियां भी सजी हुई है सखियां सारी नाच रही है खुलने वाला है सजन बाराद कोई दिल का गुम तलाक चिक गुम तलाक चिक गुम डोली भी तो सजी हुई है बारादी भी मचल रहे हैं दिल वाले दुलहनियां को लेके जाएंगे मेरा दीदार करेंगे आज मेरे सजनों जीवर के आज करेगी प्यार मेरी सजनी मन में मेरे बहक रहा तेरे खूलों का गजरा रुद आईए हर गले के आखे सजनों मिल जा मेरे अंगनवा पिहुपिहुपोले प्यार के शहराई बड़े दिनों से भी आमिलन की रात ये रंगलाई सरप्यार से तुम देखो हमको मेहन्दी फिर अची सजना तेरे बिंदिया चम चम के तो क्या हाल हुआ अपना मेरे अंगनवा पिहुपिहुपोले प्यार की शहराई बड़े दिनों से भी आमिलन की रात ये रंगलाई अगर ये शादी होनी है तो चंद्रू यहां नहीं होना चाहिए पद्विने बेटी ये क्या कह रही हो तुम अर्विन को बहुत चाहती हो इसी वज़े से बेज़ती सहकर भी हमें शादी के लिए राजी वे अब अगर तुम चंद्रू को यहां से बेजने की शत रखोगी तो यकिनन दी शादी रुख जाएगी रुख जानी दीजिए उस दिन जब हमारी शादी रुख गई थी तब हमें जो दर्धों वो दर्ध वो भी मैसुस करें जब तुम चाहो रचाने के लिए और मना करने पर रत करने के लिए ये कोई गुड़ा-गुड़ी की शादी नहीं है ये इश्वर का फैसला है जिन्दगी भर खुश रहने के भगवान के इस वर्धान को गुस्से में आकर ठुकराओ मत बेटी नहीं मौजा जी हमें अर्विन पर या उनके परिवार वानों पर कोई गुसा नहीं मेरा गुसा उस चंद्रु पर है जब तक वो मौजूद रहेगा ये शादी नहीं होगी बेलकुल नहीं चंद्रु के बिना ये शादी नहीं होगी किसी भी कीमत पर नहीं अगर ये बात है तो ये शादी हरकिस नहीं होगी देखिये, आप सबको मैं आखरी बार कह रहा हूँ, अगर ये शादी होनी है, तो इसी पलीस घर से चंदुर को जाना होगा, बस सावित्री, ये अच्छा बुरा सोचने का समय नहीं है, मुहरत तवर्ट बेता जा रहा है देखो कृपा, क्या करूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एक तरफ सगा बेटा, दूसरे तरफ मो बोला बेटा, दोनों में से किस की तरफतारी करू, किसी न किसी तरह तो ही उसे, नहीं माजी, ये शादी के लिए अरविन को मनाने वाला चंदुरू है, ये शादी देखने मैं चलता हूं यार, तुझे नहीं जाना चाहिए, क्यों जाएगा, तेरे बिना वो ये शादी नहीं करेगा, तेरे ना होने से ये शादी रुग गी तो अरविन के लिए बहतर होगा, जो बात उस दिन मैंने तुम्हें कही थी, वोई बात तुम आज दोरा रहे हो, यार, इस वकत अरविन के शादी होने तबहुत जरूरी है, मावपके इजब को बरकरार रखना बहुत जरूरी है, इसलिए मैं यहाँ से जाने का फैसला कर चुखा उँ, मेरे के क खबर शादी की रसम पूरी होने तक अरविन को पता ना चले इसकी जमीदारी तेरी है, पयंता है हाँ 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 अब थोड़ी दिर में तुम्हारे दोस की शादी है उसे देखने की बहुत तमन्ना होगी वो कभी पुरी नहीं होगी ये तुम्हारे किये की पहली सजा है हम तुम्हारे नहीं छोड़ेंगे ना गुंपन के डस्ते रहेंगे तुम नहीं पचोगे हम तुम्हारे में दान डर्फु में जान नर्फु दोनाबी दोनाश जीवरदान जिवरदान जद्वाँ के लिंग को चुजुड़दान ने जहां है उसने चाहे लाग बहाना किया हो, तुझे उसे जाने नहीं देना चाहिया था और अगर उसने जाने की जिद की, तो मुझे नहीं बता सकते थे हे, सच बोल, उसने अपने मर्जी से मेरी शादी के लिए मंजूरी दी थी, या जबरदस्ती किसी ने उससे कबूल करवा लिया अरे बोलना, मेरे माबाप ने उसे मजबूर कर दिया था क्या, उन लोगों ने कुछ नहीं कहा तो फिर कौन, बोलो उसे मजबूर किस ने किया, मैंने ही, तू पद्मिनी से बेहत त्यार करता है, ऐसा उससे जूट बोला, तभी उसने शादी के लिए मंजूरी थी, ऐसा क्यों कहा तो मेरे, किसी भी तरह ये शादी हो जा इसलिए, नहीं तो तेरे माबाप चंद्रू को दोशी ठेराते, उस सोजे से शायद उसे घर से जाना भी पड़ता, तब अमुर्ता जिंदगी भर रोती रहती, इन समसाओं का एक ही हल था, तेरी और पद्मिनी की शादी, इसलिए जूट बोलना पड़ा, मैं जानता हूं कि इस इरादे से तुमने मुझे से शादी की है, तुम्हें घलत साबित करने के लिए ही मैंने तुमारे साथ फेर लिए, भगवान भी मुझे चंद्रू से जुदा ने कर सकता है, अब उसके कहने के बाद ही, तु मेरी पत्नी बनेगी, मुझे पत्नी मानने के लिए तुम्हें अपने दोस्त की मनजूरी चाहिए, तु मुझे वहार आके मिलो, पत्नी बनेगी, रुक जाओ, चोड़ो मुझे, आज तक मुझे ऐसी चिठिया बेजने वाली तुम ही हो न, चलो मेरे साथ, चोड़ो, चुप चाप चलो, चोड़ो मुझे, जाल, क्या हुआ है, क्या हुआ, ये शोर कैसा, क्या हुआ, दामर जी, इस घर में जो भी समस्या हुई, उसका जिम्हेदर यही है, ये देखिए, मुझे और पद्जिनी को लड़ाने के लिए बेजा हुआ खत है, पड़ लिजिए, खुच जान जाएंगे, इससे पहले भी ऐसी कई चिठिया लिखकर, मुझे तुम्हारा दिवाना बनाया है, तुम्हारी मंगनी की राथ, खत लिखकर मुझे तुम्हारे बेड्रों में बुलाने वाली यही स्वाती है, मुझे और चंद्रों को रास्ता भटकाने वाली यही है, तुम्हारी शादी इतना सब करके अब भी अन्जान बने खड़ी हो, तके सामने कहो के तुमने क्या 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 है हाँ, वो पर्चिया मैंने ही भेजी थी, तुम्हारा मजबूरन यहां रुकना, पादमिनी की शादी रुकवाना यह सब मैंने ही किया था, तुम दोनों से बदला लेने के लिए ऐसा किया मैं भी इसी की तरह इसी खांदान में जन्मी हूँ, लेकिन मुझसे बेजादे इसी को इज़त और सम्मान, और आप सब के लिए यही उवरानी है, महरानी है है ना पहले तुम ही मुझे देखते मुस्कुराए, मेरी मन में तुम्हारे लिए चाहत जगाए, लेकिन पदमिनी को देखते इसके पीछे चले गए, एफ्टर रॉल ही मार्तों को पेंट करने वाले तुम जैसे को भी मैं पसंद नहीं इसके लिए मैंने ये सब किया, और भी करूँगी, करूँगी तुम्हे तेरी ये मज़ा, मेरी बेटी हो कर तुझे रुप चाहिए बिन मा की बच्ची पदमिनी पर हमने जो प्यार जताया वो तु बरदाश्ट नहीं कर सकी एसी मनुहुस की इस घराने में रहने का कोई हक नहीं, जान से माढ डालूँ का तुझे चुप रहो, स्वाती को प्रेम और आकर्शन में फर्क क्या है नहीं मालूँ अंजने में इससे गलती होगे, इसके लिए तुम इसकी जान ले लोगे, क्या? बेटी स्वाती, तुम जाके अद्मिनी को सौरी बोल दो देखा, देखा भाई साब, कितना घंबन दे इस लेटी में, जा, जाके माफी बाई, रंग नहीं रहनी दीजे मौसा जी, जो होना था हो गया, अब सौरी बोलने से माथी पर लगादाग मिठ जाएगा, या खोई हुई इस्जत लौट आएगी, छोड़ दीजी सुनो स्वाती, सर्फ तुम्ही ही नहीं, हम किसी को भी छोड़ा नहीं मानते, उसकी बाप जूद अगर तुम्हें ऐसा लगा, तो हमें माफ करतो हमारी बहन सुजो गलती हुई, उसके लिए हम माफी माफी हुई मांगते हैं, तुम्हें सॉरी कहने की जुरूरत नहीं, वो तो मुझे कहना है, उन चिटियों को पढ़कर मैं तुम्हारा दिवाना हो गया, प्यार करने लगा, इसी वज़े से बिना मर्जी की ये शादी हुई, बिना मर्जी की शादी जहन्नम बन जाती है, मेरे हाथों मा लेकिन एक बात है, इस मामले का कोई भी अंजाम हो, वो मुझे तक रहे, मेरा दोस्त चंद्रू, उसका कोई कसुर नहीं है, वो मुझे बेगत चाहता है इसलिए, और तुम्हें मुझे धोका दिया इस गुस्से में, तुम्हें बुरा भला कहा, उस पर नाराज मत होना उन पर ही नहीं, स्वाती पर भी हमें कोई नाराजगी नहीं है, अगर उसने ऐसा नहीं किया होता, तो आप जैसा नेक इंसान, पती की रुप में हमें कहां से मिलता? सुनिये, हम जल्दी गाउन जाएंगे, अपनी शादी में शरीक किये भी नहीं हमने चंद्रु को भेज दिया था, हम उनसे माफी मांगेंगे पत्मिनी, ये सब सुनके मुझे बहुत कुशी हो रही है, चंद्रु ये बात सुनेगा, तो वाकई बहुत कुशी हो जाएगा सजनी तो प्यार मेरा, तो भी मेरी जिंदगे सजनी तो प्यार मेरा, तो भी मेरी जिंदगे शक्र और हया को मेरे सामने तु छोड़ दे यद की बहारे आई दिल जिल को जोग चमन तुमसे ही महके बदन फूलो सा तेरा धड़कने खम न जाए बहों में आजा आजा मलमा तो प्यार मेरा तु ही मेरी जिंजगी हर तरफ से आ रही है तेरी ही सदा बिन तेरे इक पल न भाए मुझे को क्या हुआ पिर तभारे मेरा दिल भी लगता ना कहीं प्यार जगा के खो नहीं जाना मेरी हंडशी रासता भी तो है जाना मेरी मन जिल भी है तु ही और क्या बोलू मैं तुमका प्यार की भाशा है तु ही मेरा दिन तु तार था पिया पिया कहीं भोले न जाना में छुड़े नहीं जाना अब तो मुश्किल है भूल तुझे पाना मेरे निशा होगे गालों पर तेरे सजनी तु प्यार मेरा तु ही मेरी जिंदर ही प्यार में तेर जीवाई साथी सब कुछ है पुर्वान तु ही मेरे दिल की धड़कन तु ही मेरी जान आखों में है तेरी रोशन दिल में तेरा क्या तो जो नहीं तो कुछ भी नहीं ये जीवन है बेखा दिल की बस एक तमना है हर जनम में तु ही मिलं ये जहां मेरा नहोता दिल की बगिया में तो खिलना तुझ में खुमाद है जबा जबा मुझे प्यार तु से खाना गले से लगा मेरा वादा है यो ही साथ दिखाओंगे तुमने मुझे पुकारा तो दोड़के आओंगे सुझनी तो प्यार मेरा तो ही मेरी जिंदरी बलमा तो प्यार मेरा तो ही मेरी जिंदरी शर्ण और हया को मेरे सामने तो छोड़ दे प्यार की बहारे आई दिल से दिल को जो चमन तुमसे ही महके बदन भूलो सा तेरा धड़कने कम जाए बहों में आजा आजा सुझनी तो प्यार मेरा तो ही मेरी जिंदरी आओ पंदमनी हमें माफ कर दीजिए कोई बात नहीं अर्विन ने मझे सब कुछ बता दिया दुआ करता हूं जो भी उसने कर वैसे ही हो ओके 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 इसी के साथ ये समस्या खत्म अब रह गई है अमृता की समस्या जबसे हम शहर से लोटे हैं मुझे और चंद्रू को देखते ही वह अपनी स्कूटर से भागाती है या तो उससे उसकी स्कूटर छेन लो या फिर इससे उसकी शादी करावें चुपो जाए खुशी खुशी तै की जाती है ठीक है ना संदी साथ कमाल है लड़की का भाई लड़का अबन गया ओके प्रोसीड सुनो स्कूटर वाले सिस्टर जरा शर्मा होगी तो दो बातें कहता हूं आज तक किसी भी लड़की की तरफ आँख उठाके भी नहीं देखा मेरे दोस्त स्री राम जी का अउथार है पता ने तूने कैसे पटा लिया तू भी ले ले शगुन थैंक यूद नो मैं ये शादी होने नहीं दूंगा उन दोने ने ऐसा कहा तो आप दोने चुप चाप हां में हां मिला देंगे मां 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 बच्पन से अमरीका मेरे दुलहन बनेगी कि कह कह कर तुम लोग ने मेरे मन में सपने सजाए थे ना अब कोई रास्ते का बिखर या कर उसका फति बन जाए तो मैं तो महीं वह देखकर चुप रहूंगा तेरा दिमाग खराब हो गया अर्विंद की मर्जी के बिना ये शादी हो सकी है ये बात नहीं है जी बरसन से हम कि अमरी तमन्ना थी कि अमरिता की शादी हमारे बेटे के साथ हो जो अपना मुबंकर ये नाला जलार तो उपर देखी डाल रही है बस अब आगे क्या करना होगा ये मुझे मालूम है कि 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 क्या है भाबी अच्छा तुम यहाँ हो हाँ यही क्या भाबी आप और किच्छन की तरह खाना बनाना जानती है बनाना जानते हैं लेकिन कोई नहीं खा पाएगा बिचारा मेरा भाईया यहां काट दें नहीं बहुराने मार्तची को पता चलेगा तो डाटिंगी और आप जाएगे अच्छा तुम्हारी मंगनी के दिन सरोजांटी का चेरा उतरा हुआ था क्यों तुम्हारी चंद्रों के साथ शादी करना उन्हें पसंद नहीं कैसे पसंद आएगा उनका एक नालाइक बेटा है ना उस से मेरी शादी करवाना चाहती है वो याने उस गौतम से उसी से उसी मनुष से और वो गधा जब देखो लाट तपका के मेरे पीछे पड़ा रहता है जितना विदाटो कोई लाज शरम नहीं उस शैतान से मैं शादी करूँ मैं शैतान? सच तो यह है उस जैसे से शादी करने से तो बदन पर क्यरोस इंडाल के खुद को जलाना भैतर है लक्षमी आज जी जी तोरुन से जरा हल्दी लेकर आना ठीक है तुम जाके बाहर का काम देखो ठीक है बहुरानी हम ले आते हैं कि यूरी मुझसे शादी करने से बदन पर क्यरोस इंडाल के खुद को जलाना भैतर है तो जल जा आज जाए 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 आप्रिता प्रिता ठीक मोंना तू अमरिता आज कुछ लगी बेटी यह इता मेरी भी समझ भी नहीं आरा अंकल जी कैसे हो बाद कोई चोट लगी क्या समझ भी नहीं हरा इसे भीग हो गया रूमत बेटी, कुछ नहीं हुआ सब बेटके क्या देख रहे हैं अमरिता का हॉस्पिटल है चल दे, चल लिए चल दे लिए ही बाबी रुक चाओ अमरिता, जब तुम खाना बना रही थी तब इस खिर्की के पास कोई आया मैंने किसी को नहीं देखा तुम लोग यही थे ना, तुमने किसी को देखा हम यहाँ पर नहीं थे बाबुजी क्या कहा तुम लोग यहाँ पर नहीं थी रसोई का काम छोड़कर बाहर कहा मर गई थी हम दोनों यहीं पर थी माजी बहुरानी ना हम दोनों को बाहर बेज के बाहर का काम देखने के लिए कहा सच मा जी उन दोनों की सिवा यहाँ पर कोई भी नहीं था बस किजिए कुछ मत बोलिए कोई कुछ नहीं जानता है यही ना मैं सबसे एक बात कहना चाहता हूँ उचाहे जो भी हो यह काम यहीं बंद कर दो तुम तो ऐसा करे हो कि किसे ने जान बुझ कर ही किया है यह देखिए सब आगे है तो पीछे साड़ी के पलू को आग किसे लगी चंद्रू रसोई घर में स्टोव के अलावा और कहां से आग लग सकती है बता बी सिर्पैर की बाते मत सोचा करो ये बेसर पैर की बात नहीं है, ये देखिए, चली हुई तीली, ये खिड़की के पास कैसे आई, किसी ने जान बुझ के खिड़की से आग लगाई है, उनका निशान अमृता नहीं, मुझ से बदला लेने के लिए किसी ने ये घटिया हरकत की है, ये क्या चंद्रो, घर के ल आप हम पर ही इल्जाम लगा रहे हैं, ये मेरा इरादा नहीं है, जिसने ये किया, मैं उसी को बताना चाहता हूँ, जो मुझ से बदला लेना चाहते हैं, वो मुझी से निप्टे, अगर घर के किसी लोगों को नुकसान पहुँचाया, तो मैं उसे नहीं छोड़ूँगा, जंद्रो, क्या हुआ, क्या हुआ, अंकल जी, कोई कुछ भी ने बोल रहा है, अम्रिता, क्या हुआ, बताना, और कुछ नहीं, अम्रिता खाना बनाते वक्त, पीछे ये साड़ी के पल्लों में आग लगई, आग लगाने वाली तुम्हारी बीवी है, ऐसा तुम्हारा दोस्त का कहना है, पद्मनी, तर ये सब क्या है चल्दोंगा, ये क्या, अंजान की तरह खड़े हो, अगर इसने तेरी बीव को कुछ कहा, तो उसकी बीवी तेरे घर पहला, तो उससे डाटना, वो छोड़के एसी छोड़ी मोटी बातों के लिए अपनी दोस्ती तोड़ोगे, कौन सी शोड़ी मोटी बात, थोड़ी भी देर करता तो अमरिटा की जान जा सकती थी, इसलिए गुसा आया, पूछ लिया, गलत है, खृपा, इसका पूछना गलत नहीं है, गुसा करना भी गलत नहीं है, लेकिन मेरी बीवी ने आग लगाई, ये किसे कह सकता है, ये मैंने देवी जी, शादी पैह होने के बावजूर, पराय मर्द को खत भेजना, आधी रात को अपने बेडरूम में बुलाना, ये सब याद करता हूं तो, ए चंदरू, इन सब बातों के वज़़त स्वाती है, जानता है न, पदमे ने कुछ नहीं जानती है, ये तुम बानो, मैं अए पाइदा उठाकर, इसकी बीकार इन्सार लगता है, पेरा दिमाग खराब हो गया है, दिमाग मेरा नहीं, तुम दोलों का खराब है, चंदरू, मुझे समझने कीकोशिश कर, पहले तुम अपनी बीवी को समझने की कोशिश कर, मजब से ब्दला लेने के लेकिसी और प यह क्या, वह इंक्यों रुग्गे, अंदर आजाओ चंदरू भाया, बहार आके देखो, तिमसे मिलने कौन आया है? भाया, कहा हो, जल्दी आओ ना? अरे, वहां क्यों रुग गए? अंदर आओ? एक मिनिट भाया यह क्या चंदरू, वहां खड़े क्या सोच रहे हो? आके भाया से माफी मांगो हम्रता, माफी कैसी? मैं उसे ले आता हूँ मुझे माफ करते है, अरवंद, उसे भूल हो गई मुझे उनके बारे में ऐसे बात नहीं करनी चाहीते मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अरे पगले, यह तु कैसी बातें कर रहा है? हम दोनों दोस्त हैं और दोस्ती में माफी और शर्मिंदगी जैसी कोई चीज नहीं होती है, सिर्फ दोस्ती होती है कर दोस्ती है देख लिया मैंने जो आग लगए उससे कौन-कन जल गया अरे नालाए वो सो तेरी करतु थी अगर उससे कुछ हो गया होता तो दो दिन बाद दूद मही और फिर क्या कर वो मर नहीं गई जिन्दा तो है ना क्यों टेंशन ले रहे हो बदमश कमी ने तुमारा कभी ऐसी अरकत की तो मैं भूल जाओंगा कि तुम मेरी आउलाद है अरे गौतम अमरिता को कुछ मत कर अगर कुछ करना ही है तो चंदरु को घर से बाहर बीजने के लिए कुछ कर समझा तरफ इस घर से नहीं मा दुनिया से उसे भेचता हूं कि कल होने वाले बेर गाड़ियों की मुकाबले में उसका खत्म करने वाला हूं में आज जी शाब जी हमका बहुत डर लग थे गाड़ी की रफसर मगर किल तूट गवा तो चलावे वाले के जानते खत्रा वा उसकी तुम फिकर मत करो यह ज़रूर तुड़ेगा ना तुट जाई साब शाब च्रबाश। का है मा जी ओह हमारे गाँ में भातावी हर साल होने वाले इस मकाबले में गाड़ी तैयर करने‍वाले हमारे घरंवलो हर मंगल को दादिमा के हातों सम्मानिक किया जाता है इस साल यह आप अपने हाथों से देदे धादी मा यहीं चाहती है दीजे धादी मा अपने हाथों से भाई मंगल हर साल की रिवाद से हट कर पद्मीनी ने अपने हाथों से ये रुप्याद क्यों दिया जानते हो ये सब पद्मिनी का ही प्लैन है ये बात पद्मिनी और मेरे सवा कोई नहीं जानता और जानने भी नहीं पाए भाईयों और बहनों बैलगारियों के जिस मुकाबले काहन बिसबी से इंतिजार है वो अब फोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है हमारे जिलन अधिर श्रीम अधिये एक मिनद में हमारे घर के तरफ से हिसाले रहा है अधिर का दामाद बनने वाला ऐसलिए उसके मुद्धे इस साल के मुकाबले में मैं हिसाले रहा हूं आज़र अभी आप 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 झाल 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 प्लू जो चलते हैं प्लीज चंद्रू जरा मेरी बात सुनना यार तेरे बिना मैं घर नहीं जाओंगा चंद्रू मैंने अम्रिता को वचम दिया है कि तेरे साथ ही लॉटूंगा चल मेरे साथ चल चल जोड़ते हो जे कशे धू कर दू वोगा मेरे बात सुन्नायाओ कि अपर शॉप अपर जूप कि अपर भी तंद दू जैल मेरे बात सुन्नायाओ जपर डूप जडो! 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 चर तो! जडो! जडो! बुल का खंडार। जो बदेना भैर्मे चोड़ना नहीं जोड़ना नहीं यार मुझसे नहीं हो रहा है हो हो चोड़ना पजा angry ङार को पहले हो है झाल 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 मुझे मालम था तुम्हें जरूर आओके चलो चंद्रो आपस आ गया हाँ भईया मैंने उसे ट्रेंच होता तो अपने आखुस देखा है किरपा उसे अर्विन के घर ले गया है पांच साल पूरे पांच साल हो गये हैं पांच साल बाद वो फिर से मेरे जिंदगी में रोखावट बन करा दिया है मैं उसका प्राण ले करी रोंगा कि अधिन कि अधिन कि कि अर्विन का बेटा कहा है चाओ तुम्हारा नाम क्या है? चंद्रू क्यो रोड़ है अंकर? चंद्रू आपके दोस से नहीं मिलोगे? हाँ आपटे आओ रिखादा उस दिन जब ये खाई से मिला तब मैं लाश ही समझा था पद्मरी के सुहाग की किस्मत जो इसकी जान बच गई हर अस्पताल में दिखाया हर मंदर में मनत्या मांगी लेकिन इसे खोश नहीं आया एक जिन्दा लाश है चंद्रू मैं आया हूँ तुमारा चंद्रू मैं वापस आगे हूँ अर्वंद्थ मुझे एक बार देख न अर्वंद्थ देख अर्वंद्थ अपने चंद्रू को एक बार तो देख इनकी बड़ी ख्वाइश थी कि आप दोनों को अपने हाथों से मिला है चंद्रू अब हम इने के आथों से आप दोनों को मिलाएंगे इनकी बार प्नकी इनकी को अपने हम अपने है बड्रूंद्थ आपने मिलाएंगे व्सले और भूंद्द्थ आपने यवाणने को प्रवश्रूंद्रूंद्रूंद्रू है। हुआ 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 है अम्रिता की कभी शादी होगी तो मुझसे ही होगी मैंने उसी दिन बोला था ना अब उसे इसके हावाले कर रही हो तेरी इतनी हिम्मत की तू दुबरा यहां आ जाए हमारे अर्विन का यह हाल करने वाला तू है मैं तुसे जिन्दा नहीं चोड़ूगा कोश मारा करने आ पिर दला कर देखर जाए है इसके बेख कर दो अनुसरे मुझे पाट दो अर्विन के आरद का जिन्दार मैं हूँ कुझे शला पहलिई जाहिए आउ मुझे बाट है मुझे देख क्या रहे हो आओ झाल झालицे है करे घंग नगयक करे दो है है चिल पाजOoh वि researchers दो है झेग ! झेग ! मैं ! हीorn sitter ? sitter ! हेगे रपंय ? मैं ! प्रुष घजल सकता है अज़ थमादारी तर यद घगश को शगज जाख वढ़ाई जयाँ छीयाँ भीयाँ भीयाँ जब टुटलप शब शवश अजडों हो अजगी दुब अजग कर दो दो अजगा वजडवा दो प्रुष ववश प्रुट पुत उपक्त पुक्त जलाए हे प्हुषण खbro जघरो हो लो stayed करता है! अजिए worked झार नहाँ कि प्रहुत्तiva है। यहाँ कि अप्रों मेए भी नहाँ कि वॉदू। हुआ हुआ! ह minimizing जाख़, वरिट जाख़, जाख़, दे क्षू। एऐख भाख़, भाख़! क्षू। इड एगर! अजैने! हाख़! प्रुछ प्रुछ एाधन कर प्रूब कर दो में तो हुआ एगुआत अगुआत ने सबस्जी कि रगाई LAW ी लूग! झाल झाल